यह गैस कैसे आप लोग आप लोग आप लोग जहां बहुत ही अमेजिंग हुग है तो गैस आज है 6 अक्टूबर और आज सुबह से करीब साड़े आठ से 9 बजे के बाद जो है जियो के बहुत सारे यूजर्स जो है एक्सपीरियन्स कर रहे हैं नो सर्विस और कुछ ऐसे यूजर्स हैं जिनका बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है तो यह यहां पर जो है जियो का ने खुद ऑफिशल स्टेटमेंट देदी है ट्विटर के उपर कि उनके नेट्वक के अंदर कुछ ना कुछ प्राब्लम टेक्निकल चल रही है जिसकी वज़े से डियर आ लॉट अफ यूजर्स जिनका नेट्वक नहीं आ रहा है तो एक्जाम्पल के लिए मेरे पास ही तीन सिम है जियो की पहला कोई कवरेज नहीं आ रहा है सिम बिल्कुल बंद पड़ी है दूसरा कोई कवरेज नहीं आ रहा लेकिन जो सिम बिल्कुल बंद पड़ी है तीसरा जो मेरे पास यहां पे है और इसके अंदर भी जियो ही है लेकिन यह बिल्कुल परफट्लि कामद कर रहा है इसमें कोई इशू नहीं आ है इसको मैंने रिबूट करके देख लिया असमें कोई इशू नहीं है अब ऐसा क्या है और क्यों पर यह प्राइब्ल्म सारी है यह भी मैं explain करता है आपको तो यह जो मैंने पहले आपको दो sims दिखाई जिनके अंदर बिल्कुल network नहीं आ रहा है यह मेरी MP, मद्यपरदेश की sim cards है जब मैं वहाँ पे project कर रहा था उस वक्त की मेरे sim cards हैं यह और इनके अंदर बिल्कुल भी network नहीं आ रहा है जबकि जो मेरे पास तीसरा जो geo है वो है मेरा पंजाब का sim अब पंजाब का जो geo sim है उसके अंदर कोई problem नहीं है तीनो you can see तीनो मेरे पास एक ही location पे है जहाँ पर एक में बराबर काम कर रहा है लेकिन दो के अंदर बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पर कुछ उनका network का technical issues है I hope की बहुत ही जल्द resolve कर दिया जाँ because मेरा जो main number जो मेरे पास चलता है उसी का network यहाँ पर geo ने अभी बंद कर रखा है मतलब technical issues की वज़े से I hope की बहुत ही जल्द यह वापस उनकी team काम कर रही है वापस जल्दी recovery हो जाएगी पूरे network की so अगर आप भी ऐसा experience कर रहे हैं और कहां पर कर रहे हैं क्योंकि मैंने जो experience करा वो आपको दिखाया आप कहां पर यह इस तरह का issues recover issue जो है face कर रहे हैं do let me know in the comment section की आप कौन सी state से हैं और वहां पर भी आपको यह issue है या नहीं है right so that's all for this video फिर मिलते हैं एक और में वीडियो के साथ till then stay safe